ऐसे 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 प्रधानमंत्री जो बलात्कारियों के साथ खड़ा रहेगा, देशद्रोहियों के साथ खड़ा रहेगा, दुराचारियों के साथ खड़ा रहेगा, उसको प्रधानमंत्री मानेंगे? तो आप बताइए कैसे मान लिया जाए कि बलात्कारियों के सरगना नहीं है, दुराचारियों के सरगना नहीं है, ये रेपिस्टों के साथ नहीं खड़े हैं। जब तुम एक रेपिस्ट का प्रचार कर रहे हो तो तनिको लज्जा आती है, शर्म हो तो मुख पे काली पोत करके किसी गंदे नाले में डूब के मर जाए। इस बार जनता इनकी धुलाई कर रही है। इस बार जनता, इस बार देश की आधी आबादी, इस, इस देश का हिंदू खड़ा हो गया कि हमें भाजपाई कार्यकर्ताओं, भाजपाई नेताओं और आरएसएस वालों से अपने बहू बेटी की रक्षा करनी है। बलात्कारी होते हैं, रेपिस्ट होते हैं। इन्हीं के पार्टी के लोगों ने मणिपुर में नंगी घुमाया है महिलाओं को। अंजना मोदी को मुंह पे कालिख पोत लेनी चाहिए। कितने दिन डिबेट तुम चलाओगे इस पे एक बलात्कारी के लिए? एक नारी का अपमान रावण ने किया था, हरण किया था सीता का, अब पूरे लंका का नाश हो गया और इस बार पूरी भाजपा और आरएसएस का नाश हो जाएगा।
नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं Janhit Awaz. जिस तरीके से खबरें आ रही हैं प्रज्वल रेवन्ना के बारे में आप जानते ही होंगे, वो कर्नाटक के हसन सीट से लोकसभा चुनाव जो है वो लड़ रहे थे और वहीं से खबरें आ रही हैं कि इन्होंने बहुत बड़ा जो सेक्स जो चलाया है, इस तरीके की खबरें आ रही हैं और बताया जा रहा है कम से कम तीन हज़ार से ज़्यादा जो महिलाओं के साथ इन्होंने रेप करा है, दुष्कर्म करा है। और इसी मुद्दे पे बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद है जयप्रकाश चतुर्वेदी जी। सर, क्या कहेंगे इस चीज़ को लेके जिस तरीके की खबरें नजर आ रही हैं?
जब जब होई धर्म की हानि, बाढ़े विष्णु सकल अभिमानी। अब दरअसल क्या है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी का समय ऐसा चक्कर घुमा हुआ है कि इनके झूठ का पुलिंदा, इनके जुमलेबाजी का पुलंदा पुलिंदा, कोविड में इनके द्वारा उस कंपनी से लेकर के पैसा जो बावन करोड़ लिया था, आज इंग्लैंड की अदालत में उसने कबूल कर लिया कि कोविड का जो भी इंजेक्शन लगा है इससे हार्ट अटैक और ब्रेन हैमेज के खतरे बढ़े। लगभग कोविड के दौरान इंजेक्शन लगने के बाद डेढ़ दो करोड़ लोग तो मर ही गए हैं और उस हत्या का जिम्मेदार देश का प्रधानमंत्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी है।
और वही अगर प्रधानमंत्री वैक्सीनेशन नहीं लेके आते तो आप लोगों को तकलीफ होती है।
उसके बाद सुन लीजिए, उसके बाद सुनिए,
हम्म।
ये व्यक्ति छपास वाला, ये बलात्कारियों का सहयोगी है।
हम्म। हम्म।
अभी कर्नाटक में इनके पार्टी के तमाम पदाधिकारियों ने चिट्ठी लिख करके इस जालिम प्रधानमंत्री को लिखा था कि जेडीएस से समझौता मत कीजिए, उसके एक एमपी हैं प्रज्वल रमन रेम, रेवन्ना, जिसके ऊपर गंभीर सेक्सुअल कांड के आरोप लगे हुए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तमाम महिलाएं एफआईआर करा चुकी हैं, तमाम सीडी मार्केट में घूम रही हैं। ये रेप करता है और उनकी सीडी बनवाता है।
लेकिन साथ ही साथ ये भी बोला जा रहा है ना कि फेक खबरें बताई जा रही हैं जो भी उनके बारे में आ रही हैं।
भाई इनके पार्टी के जो पदाधिकारी, उनकी चिट्ठी तो फेक नहीं है। वो लोग आकर के बयान दे रहे हैं, इनके पूर्व एमएलए, पूर्व मंत्री बयान दे रहे हैं कि हमने पार्टी को पहले ही आगाह किया था, लेकिन ये आदमी लालची कि हमारी सीटें जो उत्तर भारत से कम होंगी, इसके साथ मिल करके हम कम से कम कुछ भरपाई वहाँ कर लेंगे कर्नाटक में। आज स्थिति यह है कि 28 के 28 सीटें ही हारने जा रहा।
हम्म। आप पहले ही बता दे रहे हैं कि 28 के 28 सीटें के हारने जा रहा है, रिजल्ट से पहले ही आप कैसे बता सकते हैं?
वहाँ की जो आधी आबादी है उसको जानकारी 2-3 महीने पहले हो गई थी, देश के प्रधानमंत्री को भी जानकारी, लेकिन ये आदत से बाज नहीं आने वाला, क्योंकि आदमी झूठ बोलता है। अब मातृशक्ति के पीछे छुप रहे हैं, अपनी बीबी को तो न्याय नहीं दिला पाए। मंगलसूत्र के भी बात कर रहे थे। इनकी जो महिला विकास मंत्री है, ट्रिपल सिलेंडर स्मृति ईरानी,
आप उन्हें ट्रिपल सिलेंडर बोल रहे हैं, पर्सनल टिप्पणी पे आ गए हैं आप एक महिला के लिए।
वो हमारे नेता कहते कि इस तरह करना है, वो पर्सनल अटैक नहीं है। वो
लेकिन महिला के लिए आप पर्सनल टिप्पणी कर रहे हैं फिर।
भाई महिला विकास मंत्री है भारत सरकार की, उसने कोई बयान दिया? और रूबिका लियाकत, उसने कहा कि ये हरामी, हरामी शब्द का इस्तेमाल किया है, Twiter पे चल रहा।
देखिए ना कितनी सच्ची पत्रकार हैं वो।
सच्ची पत्रकार नहीं है, अभी उनके अंदर का औरत जग रही है। अंजना मोदी को मुंह पे कालिख पोत लेनी चाहिए, चित्रा त्रिपाठी पर। कितने दिन डिबेट तुम चलाओगे इस पे? एक बलात्कारी के लिए 3000 के करीब इसने जो है बलात्कार किया, महिलाओं का यौन शोषण किया है। देवगौड़ा का पोता प्रज्वल रेवन्ना, उसका बाप भी उसमें शामिल था। सीडी पूरी मार्केट में आ गई है। एसआईटी जांच जो शुरू हुई, इसको भनक लगी और भाग गया यहाँ से विदेश, जर्मनी भाग गया। बिना ये बताइए, जिसके ऊपर जो आरोप लगता है विजय माल्या भाग जाते हैं। देश के प्रधानमंत्री बलात्कारियों के साथ खड़े हैं, उनके सहयोगी हैं, उनके सरगना माने जाते हैं।
लेकिन उनके पास ऐसा वॉशिंग पाउडर बताया जाता है कि जो भी उस पार्टी में शामिल होगा वो धुल के साफ सुथरा वापस आ जाएगा।
हाँ एकदम, लेकिन इस बार नहीं धुल पाएगा। इस बार जनता इनकी धुलाई कर रही है। इस बार जनता, इस बार देश की आधी आबादी, इस, इस देश का हिंदू खड़ा हो गया है कि हमें भाजपाई कार्यकर्ताओं, भाजपाई नेताओं और आरएसएस वालों से अपने बहू बेटी की रक्षा करनी है। बलात्कारी होते हैं, ये रेपिस्ट होते हैं। इन्हीं के पार्टी का था जो बीएचयू कांड वाले तीन गिरफ्तार हुए। इन्हीं के पार्टी के लोगों ने मणिपुर में नंगी घुमाया है महिलाओं को। इन्हीं के पार्टी का कुलदीप सेंगर विधायक था उन्ना वाला। इन्हीं के पार्टी का चिन्मयानंद था जो गृह राज्य मंत्री था। तो आप बताइए कैसे मान लिया जाए कि बलात्कारियों के सरगना नहीं है, दुराचारियों के सरगना नहीं है, ये रेपिस्टों के साथ नहीं खड़े हैं। जब तुम एक रेपिस्ट का प्रचार कर रहे हो तो तनिको लज्जा आती है? शर्म हो तो मुख पे काली पोत करके किसी गंदे नाले में डूब के मर जाए।
प्रधानमंत्री को ऐसा बोल रहे हैं कि शर्म है तो गंदे नाले में डूब के मर जाइए। प्रधानमंत्री हैं, सबके प्रधानमंत्री हैं, आपके भी प्रधानमंत्री हैं।
ये तो निर्लज है। अरे ऐसे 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 प्रधानमंत्री जो बलात्कारियों के साथ खड़ा रहेगा, देशद्रोहियों के साथ खड़ा रहेगा, दुराचारियों के साथ खड़ा रहेगा, उसको प्रधानमंत्री मानेंगे?
हम्म। जिस तरीके से बयानबाजी करते हुए नजर आ रहे हैं, मुसलमानों को अटैक कर रहे हैं सीधा, जिस तरीके से कह रहे हैं घुसपैठिया, और कहा जा रहा है कि मुसलमान जो है बच्चे पैदा करने की मशीन है, इस पे आप क्या कहेंगे?
इनके बाप ने छह बच्चे कहाँ पैदा किए? तनी उनसे पूछा,
हम्म।
ये बता मैं, ये तो उसके भी काबिल नहीं है पैदा करने के लिए।
हम्म।
हाँ,
तो आप सीधा अटैक कर रहे हैं फिर से नरेंद्र मोदी जी पर, वो तो पहले की बात है ना।
यो पचास लाख की गर्लफ्रेंड किसने बोला था? बेटी पढ़ाओ बेटी पटाओ किसने बोला था? आप मुझे बता दीजिए भाइयों या बहनों। अभी रुदाली पार्टी होंगे कुछ दिन में, तीसरे चौथे चरण से अपना सीना पीट के रोएंगे कि हमको इतनी गालियां मिल रही हैं, हमको जो है तमाम तरह की। देखिए, एक नारी का अपमान रावण ने किया था, हरण किया था सीता का, अब पूरे लंका का नाश हो गया और इस बार पूरी भाजपा और आरएसएस का नाश हो जाएगा।
हम्म। पहले ही चरण में भाजपा जीत गई और आप कह रहे हैं नाश होगा।
कहाँ जीत गई, कहाँ जीत गई?
आपने देखा नहीं कि गुजरात सूरत लोकसभा सीट पर
अगर इस बार ये लोग सत्ता में आए तो हिंदुस्तान को गृह युद्ध होने से कोई नहीं बचा सकता।
सत्ता में तो वो आएंगे ही, पहले ही कह दिया चार जून को आप देख लीजिएगा।
अरे देखा जाएगा, कई कलेक्टर शायद रिट-, वहाँ के रिटर्निंग अफसर जो होंगे शायद अपने आवास नहीं जा पाएंगे, जनता उस तरह से क्रोधित है।
ठीक है, तो ये थे हमारे साथ चतुर्वेदी जी जो पहले ही कह चुके हैं कि जनता इस बार जो है वो क्रोधित है और शायद बदलाव इस बार देखने को मिल सकता है, लेकिन ये चार जून को ही पता चलेगा क्या चार सौ पार होता है या दोबारा जो है चार सौ पार होता है या फिर कांग्रेस की सरकार आती है। इस पे आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स पे अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। धन्यवाद।